हाय एवरीवन, पिछली क्लास में मैंने आपको Imperative Sentences सिखाए थे, जिसमें मैंने आपको 40 Imperative Sentences का एग्जाम्पल देके समझाया था कब यूज़ होते हैं, कैसे यूज़ होते हैं। आज हम उसी क्लास को रिज्यूम करते हैं। तो चलिए दोस्तों, सीखते हैं Imperative Sentences पार्ट 2। तो नेक्स्ट सेंटेंस है दोस्तों, थिंक अबाउट इट। थिंक मतलब होता है सोचना, अबाउट मतलब होता है के बारे में, इट मतलब यह या इस। तो थिंक अबाउट इट का मतलब हुआ इसके बारे में सोचो। थिंक अबाउट इट, इसके बारे में सोचो। थिंक अबाउट इट, इसके बारे में सोचो। नेक्स्ट सेंटेंस है go home. Go home, go home. Go का मतलब होता है जाना और होम का मतलब होता है घर। तो गो होम का मतलब हुआ घर जाओ, घर जाओ, गो होम। गो के बाद यूँ तो हमेशा टू आता है, लेकिन कुछ शब्द ऐसे हैं जिसके बाद, जिससे पहले टू नहीं आता है अगर उससे पहले गो हो। होम, हियर, देयर, अब्रॉड। अगर गो के बाद ये शब्द हैं तो गो के बाद टू नहीं आता है दोस्तों। नेक्स्ट सेंटेंस की ओर चलते हैं। टेक रेस्ट। टेक मतलब होता है लेना, रेस्ट मतलब होता है आराम। टेक रेस्ट का मतलब हुआ आराम लो या आराम करो। टेक रेस्ट आराम करो, टेक रेस्ट आराम करो। नेक्स्ट सेंटेंस है work hard. Work hard, work hard. Work hard का मतलब होता है मेहनत करना, मेहनत करना, मेहनत करना। नेक्स्ट सेंटेंस है रीस्टार्ट योर कंप्यूटर। स्टार्ट का मतलब होता है दोस्तों शुरू करना, रीस्टार्ट का मतलब होता है फिर से शुरू करना। योर मतलब तुम्हारा या आपका, कंप्यूटर सब जानते हैं क्या होता है। तो रीस्टार्ट योर कंप्यूटर का मतलब हुआ आप अपना कंप्यूटर फिर से शुरू करें, आप अपना कंप्यूटर पुनः शुरू करें। Restart your computer. Next sentence है eat at least one fruit every day. Eat मतलब होता है खाना, एटलीस्ट का मतलब होता है कम से कम, एटलीस्ट का मतलब होता है कम से कम, वन मतलब एक, फ्रूट मतलब फल, एवरी डे मतलब प्रतिदिन। तो eat at least one fruit every day का मतलब हुआ रोजाना कम से कम एक फल खाएँ, रोजाना कम से कम एक फल खाएँ, प्रतिदिन कम से कम एक फल खाएँ। Eat at least one fruit every day.
नेक्स्ट सेंटेंस है दोस्तों से अगेन। से मतलब होता है कहना और अगेन मतलब होता है फिर से या दोबारा। तो से अगेन का मतलब हुआ फिर से कहो, दोबारा कहो। से अगेन, फिर से कहो, दोबारा कहो, से अगेन। नेक्स्ट सेंटेंस है give it to me. Give it to me, give it to me. Give मतलब होता है देना, इट मतलब यह है या इसे, और टू मी मतलब मुझे। गिव इट टू मी का मतलब हुआ यह मुझे दे दो, यह मुझे दे दो या इसे मुझे दे दो। Give it to me. Next sentence है tell me something about yourself. Tell me something about yourself. Tell me something about yourself. Tell मतलब होता है बताना, मी मतलब मुझे, समथिंग मतलब कुछ, अबाउट मतलब के बारे में, योर सेल्फ मतलब तुम खुद। तो पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ तुम अपने बारे में मुझे कुछ बताओ, मुझे अपने बारे में कुछ बताओ। Tell me something about yourself. मुझे अपने बारे में कुछ बताओ। Tell me something about yourself. Next sentence है please understand my situation. Please मतलब होता है कृपया, यहाँ पे रिक्वेस्ट की जा रही है दोस्तों। अंडरस्टैंड मतलब समझना, माई मतलब मेरा, सिचुएशन मतलब होता है स्थिति। तो सेंटेंस का मीनिंग हुआ मेरी स्थिति को कृपया समझें, मेरी स्थिति को कृपया समझें। प्लीज अंडरस्टैंड माय सिचुएशन, कृपया मेरी स्थिति को समझें। Please understand my situation. Next sentence है take a seat. Take a seat. Seat मतलब होता है बैठने का स्थान और टेक मतलब होता है लेना। तो इस सेंटेंस का मतलब हुआ बैठने का स्थान ले लें। टेक अ सीट, बैठने का स्थान ले ले। टेक अ सीट, बैठने का स्थान ले लें। दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि बैठने के लिए बोला जा रहा है। नेक्स्ट सेंटेंस है लुक एट योर सेल्फ। दोस्तों लुक के बाद हमेशा एट आता है और लुक मतलब होता है देखना और योर सेल्फ मतलब खुद को। तो लुक एट योर सेल्फ का मतलब हुआ खुद को देखो। लुक एट योर सेल्फ, खुद को देखो। लुक एट योर सेल्फ, खुद को देखो। नेक्स्ट सेंटेंस है कम इन। कम मतलब होता है आना, इन मतलब अंदर। कम इन मतलब अंदर आ जाओ। कम इन अंदर आ जाओ। कम इन अंदर आ जाओ। नेक्स्ट सेंटेंस है लीव मी अलोन।
लीव मतलब होता है छोड़ना, मी मतलब मुझे, अलोन मतलब अकेले। तो लीव मी अलोन सेंटेंस का मतलब हुआ मुझे अकेले छोड़ दो। लीव मी अलोन, मुझे अकेले छोड़ दो। लीव मी अलोन, मुझे अकेले छोड़ दो। नेक्स्ट सेंटेंस है choose one of these boxes. Choose मतलब होता है दोस्तों चुनना, वन मतलब एक, ऑफ these boxes मतलब इन संदूकों में से या इन बक्सों में से। तो choose one of these boxes का मतलब है इन बक्सों में से एक चुनो। Choose one of these boxes, इन बक्सों में से एक चुनो या इन संदूकों में से एक चुनो। Choose one of these boxes, इन बक्सों में से एक चुनो। नेक्स्ट है wait a minute, wait a minute, wait a minute. Wait a minute का मतलब है एक मिनट इंतज़ार करो, एक मिनट इंतज़ार करो, एक मिनट इंतज़ार करो। नेक्स्ट है divide it into two. Divide मतलब होता है बांटना, इट मतलब यह या इसे, इंटू टू मतलब दो में। डिवाइड it into two का मतलब हुआ इसे दो हिस्सों में बांटो, इसे दो हिस्सों में बांटो, डिवाइड it into two. दोस्तों इसमें आप चाहो तो पार्ट वर्ड को ऐड भी कर सकते हो, ऐसे भी कह सकते हो divide it into two parts, पर डिवाइड it into two ये अपने आप में एक मुकम्मल वाक्य है, तो ज़रूरत नहीं है पार्ट्स यूज़ करने की। सेंटेंस से क्लियर हो जा रहा है क्या कहा जा रहा है। डिवाइड it into two, इसे दो हिस्सों में बांटो। नेक्स्ट है fill in the blank, fill in the blank. Fill मतलब होता है भरना, इन मतलब होता है में, और ब्लैंक का मतलब होता है रिक्त, रिक्त, रिक्त मतलब कि खाली। तो फिल इन द ब्लैंक का मतलब हुआ खाली स्थान में भरो, खाली स्थान में भरो मतलब कि खाली स्थान भरो, fill in the blank. Next sentence है do something about it, do something about it. Do मतलब होता है करना, समथिंग मतलब कुछ, अबाउट it मतलब इस बारे में, अबाउट it मतलब इस बारे में, अबाउट it मतलब इस बारे में। तो पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ इस बारे में कुछ करो, do something about it, इस बारे में कुछ करो, do something about it. Next है throw it out, throw it out, throw it out. Throw मतलब होता है फेंकना, इट मतलब होता है यह या इसे, आउट मतलब बाहर। तो इस सेंटेंस का मतलब हुआ इसे बाहर फेंक दो, थ्रो it out, इसे बाहर फेंक दो, थ्रो it out, इसे बाहर फेंक दो, थ्रो it out. Next है नो हर वेल। नो मतलब होता है जानना, हर मतलब उसे, वेल मतलब अच्छे से, वेल मतलब अच्छे से। नो हर वेल का मीनिंग हुआ उसे अच्छे से जान लो। उसे अच्छे से जान लो। नो हर वेल, उसे अच्छे से जान लो। नेक्स्ट सेंटेंस है contact Anil Sherry. Contact Anil Sherry. Contact Anil Sherry. Contact का मतलब होता है संपर्क करना। Anil Sherry नाम है, आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं Anil Sherry. Contact Anil Sherry, Anil Sherry से संपर्क करो। कॉन्टैक्ट Anil Sherry, Anil Sherry से संपर्क करो। नेक्स्ट है keep in touch. Keep in touch. Keep in touch का मतलब होता है संपर्क में रहना। कीप इन टच, संपर्क में रहना। कीप इन टच, संपर्क में रहना। नेक्स्ट है have mercy on us. Have mercy. Have mercy का मतलब होता है दया करो। Have mercy, दया करो। ऑन अस मतलब हम पर। तो पूरे सेंटेंस का मीनिंग हुआ हम पर दया करो। Have mercy on us, हम पर दया करो। Have mercy on us, हम पे दया करो। नेक्स्ट है speak English sentences every day. Speak English sentences every day. Speak English sentences every day. Speak मतलब होता है बोलना, इंग्लिश अंग्रेजी, सेंटेंसेस मतलब वाक्य, एवरी डे मतलब रोज। तो इस सेंटेंस का मीनिंग हुआ रोज अंग्रेजी वाक्य बोलो। Speak English sentences every day, प्रतिदिन अंग्रेजी वाक्य बोलो। Speak English sentences every day, प्रतिदिन अंग्रेजी वाक्य बोलो। रोज अंग्रेजी वाक्य बोलो। Speak English sentences every day. Next है please heat the food. Please मतलब कृपया, हीट मतलब गर्म करना, फूड मतलब खाना। प्लीज़ हीट द फूड, कृपया खाना गर्म कर दो। प्लीज़ हीट द फूड, कृपया खाना गर्म कर दो। प्लीज़ हीट द फूड, कृपया खाना गर्म कर दो। नेक्स्ट है टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। दोस्तों टेक केयर के बाद हमेशा ऑफ आता है जब भी हमें बताना हो कि किसका ख्याल रखना है। टेक केयर का मतलब होता है ख्याल रखना, ऑफ योर सेल्फ मतलब खुद का, योर सेल्फ मतलब खुद का। तो take care of yourself का मीनिंग हुआ अपना ख्याल रखना। Take care of yourself, अपना ख्याल रखना। Take care of yourself, अपना ख्याल रखना। नेक्स्ट सेंटेंस है lift the table slightly. Lift the table slightly. Lift मतलब होता है उठाना, टेबल मतलब होता है मेज, और स्लाइटली मतलब थोड़ा सा। Lift the table slightly sentence का मीनिंग हुआ मेज को थोड़ा सा उठाओ। लिफ्ट द टेबल स्लाइटली, मेज को थोड़ा सा उठाओ। लिफ्ट द टेबल स्लाइटली, मेज को थोड़ा सा उठाओ। नेक्स्ट सेंटेंस है swear on your mother.
स्वेयर के बाद हमेशा ऑन आता है। स्वेयर मतलब होता है कसम खाना। स्वेयर का मतलब होता है कसम खाना। उसके बाद हमेशा ऑन वर्ड का यूज़ होता है जब भी बोल बताया जाता है किसकी कसम खा, खानी है या खा रहे हैं। तो स्वेयर ऑन योर मदर का मतलब हुआ अपनी माँ की कसम खाओ। स्वेयर ऑन योर मदर, अपनी माँ की कसम खाओ। स्वेयर ऑन योर मदर, अपनी माँ की कसम खाओ। नेक्स्ट सेंटेंस जो आज की क्लास का आखिरी सेंटेंस भी है, तो ध्यान से सुनिए इसको। Retain your innocence. Retain your innocence. Retain का मतलब होता है बचाए रखना या कायम रखना, बचाए रखना या कायम रखना। योर मतलब आपका या तुम्हारा, इनोसेंस मतलब मासूमियत, इनोसेंस मतलब मासूमियत। रिटेन योर इनोसेंस का मतलब है अपनी मासूमियत बचाए रखना, अपनी मासूमियत बचाए रखना। रिटेन योर इनोसेंस, अपनी मासूमियत कायम रखना। रिटेन योर इनोसेंस, अपनी मासूमियत बचाए रखना। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप आपको Imperative Sentences बहुत अच्छे से समझ में आ रहे होंगे। अगर आपको कोई भी परेशानी है समझने में या कोई भी क्वेश्चन डाउट है या कोई मुझे एडवाइस या सजेशन देना चाहते हैं तो you are most welcome in comment section. Please write something in comment section and I will definitely read your comment. And, uh, जाने से पहले मैं आपको दोस्तों एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि मेरी क्लासेस रेगुलर रहेंगी, रोज़ एक वीडियो अपलोड किया जाएगा, तो कंटिन्यूटी आप मेंटेन करें। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, अगर आप मेरी सारी वीडियोस रेगुलरली देखेंगे और प्रैक्टिस करेंगे बोलने की, तो आप इंग्लिश बहुत जल्दी सीख जाएंगे। मेरा मंत्र ही यही है, read repeat and speak, read repeat and speak, read repeat and speak. तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। Good bye, have a nice day.